हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? एक बार पुनः स्वागत है आप सभी का हमारे अपने YouTube channel A to Z biology classes पर। उम्मीद करते हैं दोस्तों आप सभी मस्त होंगे, बेहतर होंगे। और आज की इस वीडियो में हम देखेंगे Class-12th Biology NCERT। देखिए chapter-10 के जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं वो हम आप लोगों को आज की इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो चलिए सीधे वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन आपको chapter-10 से कंप्लीट करना है कि स्टेम सेल तकनीक क्या होती है और स्टेम सेल तकनीक की आपको उपयोगिता बतानी है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्टेम सेल तकनीक क्या होती है, साथ ही साथ इसकी आपको उपयोगिता भी तैयार करनी है। अगला क्वेश्चन है कि जैव तकनीकी यानी कि बायोटेक्नोलॉजी क्या होती है, बायोटेक्नोलॉजी के प्रमुख उद्देश्य क्या-क्या होते हैं तथा साथ ही साथ विभिन्न क्षेत्रों में आपको इसकी उपयोगिता भी बतानी है। मतलब जैव तकनीकी यानी कि बायोटेक्नोलॉजी क्या है, इसके प्रमुख उद्देश्य तथा विभिन्न क्षेत्रों में इसकी उपयोगिता भी आपको बतानी है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या तैयार करना है आपको, बायोपोटेंट तथा बायोपायरेसी क्या होती है इसको आपको समझाना है। तो बायोपेटेंट और बायोपायरेसी दोनों काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अच्छे से इसको तैयार करिएगा। अगला क्वेश्चन है अनुवांशिक रूप से रूपांतरित जीव यानी कि ट्रांसजेनिक जीव क्या होते हैं, इनको तैयार करने के प्रमुख उद्देश्य क्या-क्या हैं ये भी आपको तैयार करना है। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन भी अनुवांशिक रूप से रूपांतरित फसल क्या होती है और अनुवांशिक रूप से रूपांतरित फसलों से होने वाले लाभ व हानियों को लिखना है। किसी प्रकार से जो जेनेटिक मॉडिफाइड फसलें हैं इनसे क्या-क्या लाभ हो सकते हैं वह इनसे क्या-क्या हानियां होती है ये भी आपको तैयार करना है। अगला क्वेश्चन है कि स्पाइरुलिल, स्पाइरुलिना, देखिए स्पाइरुलिना जो, तो स्पाइरुलिना का आर्थिक महत्व यानी कि इकोनॉमिकल इंपॉर्टेंस आपको तैयार करना है। अगला क्वेश्चन है कि जीएमओ किसे कहते हैं, इसकी उपयोगिता लिखनी है। मतलब जेनेटिक मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म क्या होते हैं, इनकी आपको उपयोगिता तैयार करनी है। अगला क्वेश्चन है जेनेटिक मॉडिफाइड फसल, खाद्य व फल क्या होते हैं, इनको समझाइए। देखिए कई सारे एग्जाम्पल हैं जेनेटिक मॉडिफाइड फसल, खाद्य एवं फलों के, जिनको आपको तैयार करना है। कई बार इनके एग्जाम्पल सहित आपको एग्जाम में पूछे जाते हैं क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है यूजेनिक्स किसे कहते हैं या सुजननकी किसे कहते हैं। यूजेनिक्स की उपयोगिता आपको कभी-कभी पेपर में पूछी जाती है, तो इसको भी आपको तैयार करना है। अगला क्वेश्चन है परजीनी जीवाणु किसे कहते हैं, इसको उदाहरण सहित आपको समझाना है। तो यहाँ पे जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और कमेंट जरूर कीजिएगा, साथ ही साथ दोस्तों के बीच ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।